पठान और जवान जैसी बॉक्स ऑफिस को हिला देने वाली फिल्में देने वाले बॉलीवुड के शहंशाह शाहरुख खान के फैंस उनके हर अंदाज पर जान छिड़कते हैं। अब शाहरुख के फैंस की नजर उनकी आने वाली फिल्म डंकी पर टिकी है, लेकिन खुद शाहरुख के फैंस भी शायद नहीं जानते होंगे कि एक बार किंग खान को एक महिला ने तमाचा जड़ दिया था। चलो जानते हैं क्या था पूरा किस्सा। बॉलीवुड के सरताज कहे जाने वाले शाहरुख खान के यूं तो कई अनसुने किस्से हैं, आपने अब तक सुने होंगे, लेकिन आज हम आपको शाहरुख खान का एक किस्सा बताने जा रहे हैं। जब पहली बार किंग खान मुंबई आए तो उनके साथ ट्रेन में एक हादसा हो गया था और क्यों एक महिला ने उन्हें चलती ट्रेन में थप्पड़ जड़ दिया था। दरअसल यह किस्सा बेहद कम लोग ही जानते हैं, तो आइए जानते हैं कि आखिर क्यों शाहरुख को उस महिला ने चांटा मारा था। दरअसल हुआ कुछ यूं था कि शाहरुख खान पहली बार मुंबई आ रहे थे और उन्होंने ट्रेन में एक बर्थ भी बुक कर दिया था, लेकिन खान को यह नहीं पता था कि दिल्ली से मुंबई आने के बाद वह ट्रेन मुंबई की लोकल ट्रेन में बदल जाती है। जो भी आकर सीट पर बैठता, शाहरुख खान और उनके दोस्त यह कहकर उठा देने उठा देते थे कि इस सीट के लिए हमने टिकट लिया है। यह सिलसिला कुछ देर तक चला और तीन चार लड़कों को उन्होंने अपनी सीट से हटा भी दिया। लेकिन इसी दौरान ट्रेन के उस डिब्बे में एक महिला आ पहुंची। उस महिला के साथ उनके पति भी उनके साथ थे। शाहरुख ने महिला को देखकर अपनी सीट दे दी, लेकिन उनसे यह भी कहा कि आप बैठ सकते हो, लेकिन आपके जो साथ हैं वह नहीं बैठ सकते, लेकिन आप यहां नहीं बैठ सकते हैं। बस फिर क्या था, महिला ने गुस्से में आकर शाहरुख खान को थप्पड़ जड़ दिया और कहा, यह सबकी ट्रेन है और यहां पर कोई भी बैठ सकता है। शाहरुख खान ने इस बात का खुलासा खुद अपने एक इंटरव्यू में किया था। वैसे देखा जाए तो शाहरुख के लिए यह साल काफी लकी रहा है। इस साल की उनकी तीसरी फिल्म है जो रिलीज के लिए पूरी तरह तैयार है। इससे पहले उनकी पठान और जवान ने भी बॉक्स ऑफिस को हिलाकर रख दिया था। उनकी इन फिल्मों ने करोड़ों कमाकर मेकर्स को भी मालामाल कर दिया था। अब वे डंकी के जरिए फैंस की एक्साइटमेंट बढ़ा रहे हैं। हाल ही में फिल्म का टीजर भी रिलीज किया गया है। बता दें कि शाहरुख खान ने अपने अब तक के करियर में कई अलग-अलग तरह के किरदार निभाए हैं। खास तौर पर करियर की शुरुआत में ही डर जैसी फिल्मों में नेगेटिव रोल निभाकर तो उन्होंने इतिहास ही रच दिया था।